और सुधा, कैसा चल रहा है सब कुछ? तेरे पति की तबीयत तो ठीक है ना?
क्या बताऊं नीलम काकी, पिछले एक साल से सब कुछ संभाल पाना बहुत मुश्किल हो रहा है और इनकी तबीयत तो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही। जो जमा पूंजी थी इनके इलाज और घर खर्च में ख़त्म हो गए। कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि क्या करूं।
अगर ऐसी बात है तो बाहर जाकर काम क्यों नहीं कर लेती?
अब गांव में कहाँ काम की तलाश करूं मैं? मेरे जानकार भी तो नहीं है जो मुझे कहीं पर भी काम दिलवा दे।
सुधा, जहाँ मैं काम करती हूँ ना, वहाँ एक बार पता कर लेती, क्या पता तुझे वहाँ कोई काम ही मिल जाए।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया काकी, सच में आपने मुझे सास न होने की कमी कभी महसूस होने ही नहीं दी।
नीलम सुधा से बात करके चली जाती है और सुधा भी कुछ देर कपड़े धोकर अपने कमरे में चली जाती है।
ए सुधा, तुझे कितनी बार बोला है मैंने कि सर पर हाथ रख के नहीं बैठना चाहिए। ऐसा करने से गृहस्थी में तनाव पैदा होता है। चल अब अपने सर से हाथ हटा ले।
काकी, अब और कौन सा तनाव झेलूंगी मैं, वैसे ही घर में कम परेशानी थोड़ी ना है।
सुधा, मैंने तुझे कहा था ना कि मैं मालकिन से बात करूंगी, फिर तू क्यों चिंता ले रही है? तू तो जानती है ना, चिंता चिता समान होती है। तेरे पति की तबीयत खराब होती रहती है, तेरी बेटी को भी तुझे देखना है बेटा।
नीलम आगे कुछ बोलती कि तभी वहां सुधा की बेटी काजल आ जाती है।
माँ, मुझे बहुत ज़ोरों से भूख लग रही है।
डब्बे में चावल होंगे और वहीं गुड़ भी रखा होगा, चावल गुड़ खा ले।
अपनी माँ की बात सुनकर काजल चली जाती है, लेकिन ये सब देख नीलम को जरा भी अच्छा नहीं लगता और
सुधा, वैसे मैंने अपनी मालकिन से बात करी थी, लेकिन मुझे नहीं पता कि वो कब तक जवाब देगी। लेकिन हाँ, सेठानी को अपने घर के लिए एक औरत तो चाहिए जो उनके अचार के काम को संभाल सके, इसलिए तू उनसे बात कर लेना।
लेकिन काकी, वो सेठानी, आपको तो पता है ना कि।
मैं जानती हूँ कि तुझे डर है, लेकिन सेठानी इतनी भी खराब नहीं है जितना लोगों ने उन्हें बना रखा है। तुम मेरे नाते ही एक बार उनके घर जाना।
ठीक है काकी, वैसे भी मुझे काम से मतलब है।
न, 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 नमस्ते सेठानी जी।
आओ सुधा आओ, बताओ यहाँ कैसे आना हुआ? कोई कर्ज चाहिए या किसी तरह की कोई मदद?
आ, वो सेठानी जी, मदद तो चाहिए थी, लेकिन पैसों से नहीं बल्कि काम से। नीलम काकी ने कहा था कि।
अच्छा अच्छा, नीलम काकी ने तुम्हें भेजा है। हम्म, मैंने उन्हें कहा था कि मुझे एक औरत चाहिए जो मेरे काम को बखूबी संभाल सके। आओ मैं तुम्हें अपना काम समझा दूं। सुधा, ये अचार है और यहाँ अचार के डब्बे रखे हुए हैं। तुम्हें बस इन अचारों को इन डब्बों में डालना है, बाकी का काम मेरे आदमी खुद कर लेंगे।
ठीक है सेठानी जी, ये काम मैं अच्छे से कर लूँगी। आपको मेरी तरफ से कोई शिकायत नहीं मिलेगी।
अच्छी बात है। वैसे मैं तुझे दिन का ज्यादा नहीं, बस तीन सौ रुपये दूंगी। तुझे दस बजे आना है और पाँच बजे अपने घर जाना है, और दस से पाँच के बीच का जो खाना पीना है वो सब कुछ तुझे मेरे ही घर मिल जाएगा।
ठीक है सेठानी जी, मैं सारा काम अच्छे से कर लूँगी।
इस तरह सुधा को अचार पैक करने का काम मिल जाता है। समय बीतता है और बीतते समय के साथ सुधा अपने काम को अच्छे से करती और अपने घर आ रही परेशानी को कम करने की कोशिश करती। ऐसे ही एक दिन सुधा अचार को डब्बों में पैक कर रही होती है कि तभी वहां सेठानी आती है और सुधा को अचार पैक करता देख उससे कहती है।
वो क्या है ना, मेरे घर में आज खाना बनाने वाली नहीं आई है। अगर आज का खाना तुम बना देती तो।
हाँ हाँ सेठानी जी, क्यों नहीं, मैं अभी खाना बना देती हूँ। और आपको पता है, मैं अचार भी काफ़ी अच्छा बना लेती हूँ। जो आपके वाले अचार है ना, उनसे भी कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट बना लेती हूँ।
अच्छा, अगर ऐसी बात है सुधा, तो तू मेरे लिए अचार भी बना देना।
जी सेठानी जी, मैं अभी बना कर लाती हूँ।
हम्म, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। लगता है सुधा ने खाना सचमुच बहुत लाजवाब बनाया है।
सेठानी अब बेसब्री से सुधा के आने का इंतजार करने लगती है और थोड़ी देर बाद ही सुधा अपने हाथों का बना हुआ खाना लाती है और सेठानी को परोसती है।
हम्म, मजा आ गया। सच में सुधा, तुम्हारे हाथ के खाने के साथ साथ ये अचार बहुत टेस्टी है।
शुक्रिया।
सुधा, जब तुम इतने अच्छे अचार बना ही लेती हो तो तुम खुद का बिजनेस क्यों नहीं शुरू करती?
मालकिन, काम शुरू करने के लिए तो पैसे भी होना ज़रूरी है ना।
ओ, तो ये बात है। कोई बात नहीं, ऐसा कर, मैं तुझे सामान तेरे घर पर पहुंचा दिया करूंगी। तू अपने घर से अचार बनाकर मुझे दे दिया करना और मैं उसे मार्केट में बेच दिया करूंगी। उससे जो पैसे आएंगे थर्टी परसेंट मैं तुझे दिया करूंगी और इस तरह तेरी कमाई के साथ साथ मेरा भी मुनाफा हो जाएगा।
हैं क्या? सच में?
हाँ सुधा, अब तुम घर पर जाओ, मैं तुम्हारे घर पर अचार बनाने का सामान भिजवाती हूँ।
सेठानी की बात सुनकर सुधा काफी खुश होकर अपने घर चली जाती है। सुधा अपने पति के पास बैठकर उसको सारी बात बता ही रही होती है कि तभी सुधा के घर कुछ आदमी आते हैं और उसको अचार बनाने का सामान दे जाते हैं।
देखिए जी, सेठानी जी ने हमारे घर अचार बनाने का सामान भिजवा दिया।
अच्छी बात है, सेठानी हमारी इतनी मदद कर रही है। लेकिन सुधा, हमेशा याद रखना, सेठानी कभी किसी की सगी नहीं हो सकी, इसलिए तुम उन्हें अपना कभी मत समझना। और हाँ, पैसों के लिए तो सेठानी से यारी दोस्ती कतई मत करना।
नहीं जी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सेठानी जी सबको बुरी लगती है, पर वो बुरी तो है ही नहीं।
अब जो भी हो, लेकिन थोड़ा संभल कर।
अपनी बात खत्म कर मोहन सो जाता है तो वहीं सुधा अब अचार बनाने लगती है। पूरी रात अचार बनाने के बाद सुधा सुबह के समय जैसे ही अपनी आंखें बंद करती है कि तभी वहां सेठानी अपने कुछ आदमियों के साथ आती है।
सुधा, ओ सुधा।
सेठानी की आवाज सुनकर सुधा उठकर सीधा बाहर जाती है।
अरे सेठानी जी, आप आप इतनी सुबह?
वो इसलिए सुधा, क्योंकि मैं जिस मार्केट में अचार बेचती हूँ वो सुबह ही खुलती है। ला, अब अचार जल्दी दे दे, हमें देरी हो रही है।
सेठानी की बात सुनकर सुधा जल्दी से बनाए गए अचारों को अपने सेठानी के आदमी के हाथ थमा देती है।
सुधा, मैं शाम को इसका पैसा तुझे देती हूँ, ठीक है?
अरे भाई साहब, मुझे एक डब्बा अचार दे दीजिए।
अचार तो खत्म हो गया। क्या अचार खत्म हो गया? मैं तो सोच रहा था पांच डब्बे लेकर जाऊंगा, ये तो पहले ही खत्म हो गया।
कोई बात नहीं भैया, कल मैं और अचार ले आऊंगी।
<laughs> देख लीजिए, कल पक्का आ जाएगा ना, कहीं ऐसा ना हो कि अचार आए ही ना। देखिए भाई, बिना अचार के हमारे यहाँ कोई खाना नहीं खाता।
मैं कह रही हूँ ना, कल अचार आ जाएगा, आप बेफिक्र रहिए। मुबारक हो सुधा, तुम्हारे हाथ के अचार सच में बहुत बिके हैं। मार्केट में तुम्हारे अचार की वाह वाह ही हो रही है।
हाँ क्या स- सच में?
अब भला मैं झूठ क्यों कहूंगी। खैर, इन सबको छोड़ो और अगले दिन के लिए तुम्हें पचास डिब्बे बनाने हैं।
अ, अ, हाँ हाँ, क्यों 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 नहीं।
ऐसे ही समय बीतता है और सुधा अपनी सेठानी के साथ अचार बेचती रहती है।
सुधा बहू, ओ सुधा बहू,
ये तो बुआ की आवाज लग रही है, कहीं बुआ जी तो नहीं आई?
बहू कहाँ रह गई? जरा बाहर तो आ और सामान रखने में मेरी मदद कर।
सुधा अब पैसों को अपने बिस्तर के नीचे रख बाहर जाती है, जहां वो देखती है कि उसकी बुआ सास बाहर आ खड़ी है।
अरे बुआ जी आप यहाँ?
हाँ बहू, मैं यहाँ आई हूँ। क्यों, मुझे देखकर तुझे खुशी नहीं हुई क्या?
नहीं नहीं बुआ जी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको देखकर तो खुशी हो रही है, पर हैरानी भी हो रही है क्योंकि आपने मुझे बताया ही नहीं कि आप यहाँ आ रही हो। अगर आप बता देती तो मैं आपके लिए कुछ बना देती।
कोई बात नहीं बहू, मैं तो यहाँ अपने बेटे को देखने आई हूँ। इसी बहाने यहाँ कुछ दिन रह भी लूंगी और अपने पोती काजल के साथ समय भी बिता लूंगी।
मुझे तो बहुत खुशी होगी बुआ जी।
हाँ तो सारी खुशी यहीं मनाएगी क्या, या मुझे घर के अंदर भी आने देगी?
काजल अपनी बुआ दादी के साथ काफी खेलती है और कुछ देर बाद अब सभी सोने को चले जाते हैं, लेकिन सुधा नहीं सोती और वो बाहर आंगन में चली जाती है अचार बनाने।
बहू, तू इतनी रात गई ये अचार क्यों बना रही है?
बुआ जी वो इसीलिए क्योंकि मैं सेठानी के लिए अचार बनाती हूँ। सुबह तक मुझे पचास डब्बे अचार तैयार करने हैं।
अच्छा, अगर ऐसा है तो तुझे सेठानी ज्यादा से ज्यादा पैसे देती होगी।
नहीं बुआ जी, मुझे ज़्यादा पैसे नहीं मिलते, लेकिन हाँ इतने तो मिल ही जाते हैं जितने में मैं अपने पति का और अपनी बेटी की पढ़ाई और सेविंग कर सकूं।
बहू, तू सच में बहुत भोली है रे।
मतलब?
अरे मूर्ख, आज के जमाने में कोई भी इतना ईमानदार नहीं होता है जितना तू बन रही है। माना तुझे पैसों की जरूरत है, लेकिन सोच, तुझसे अचार इसलिए बनवाए जा रहे हैं क्योंकि लोगों को तेरे हाथों का अचार पसंद है। अगर पचास डिब्बे में से भी तूने इसमें से थोड़ी मिलावट भी कर दी तो किसी को कोई नुकसान नहीं होने वाला है। अरे लोगों की जुबान पे तो तेरे हाथ का स्वाद बैठा है, उन्हें कुछ पता ही नहीं लगने वाला। अरे मैं तो कहती हूँ आम के अचार में थोड़ा सा अमला मिला दे और मसाले बराबर कर दे, लेकिन बस सामान अलग होना चाहिए।
सुधा अपनी बुआ सास की बात सोचने पर मजबूर हो जाती है, लेकिन वो अपनी बुआ सास की बातों में नहीं आती और हमेशा की तरह अचार बेच देती है। समय का पहिया यूं ही चलता है और मार्केट में सुधा के अचार की मांग अब और भी ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन सुधा की बुआ आए दिन उसके कान भरती और वो अपनी बुआ की बातों में आ भी जाती। एक ही रात
देख रही है खुद के हाथों का जादू। अरे मैं तो कहती हूँ अपनी कमाई बढ़ा ले, मान जा मेरी बात।
आप बिल्कुल सही कह रही हो बुआ जी, अगर पचास सौ में से कुछ डिब्बे में मिलावट भी हो जाती है तो इससे क्या ही फर्क पड़ता है।
बुआ के भड़कावे में आकर सुधार अचार में मिलावट कर देती है और जब सेठानी उस मिलावटी अचार को बेचती है, शुरुआती दिनों में तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब दिन बीतने लगते हैं तो लोग सेठानी के पास आकर अचार की शिकायत करते हैं।
माफ करना सेठानी जी, अब आपके अचार में वो बात नहीं रही। आपका अचार पहले बहुत स्वाद होता था, अब तो आपके अचार में दुनिया जहान की मिलावट है। भाई ये लो, मैं तो अपना अचार वापस करने आया हूँ जो खरीदा था आपसे।
उदास सेठानी अब सुधा के घर जाकर उसके बनाए गए अचार उसे वापस लौटा देती है।
सेठानी जी ये क्या कर रही हो? अचार वापस क्यों कर रही हो?
ये अचार वापस क्यों आए हैं ये तो तुमसे अच्छा कोई और नहीं जानता सुधा। खैर, मार्केट में जितनी तारीफ तुम्हारे अचार की थी, अब लोगों की जुबान पर तुम्हारी उतनी ही बुराई है। हमारे ग्राहक टूट चुके हैं।
सेठानी की बात सुनकर उसको ये समझते देर ही नहीं लगती कि उसके लालच और मिलावट की वजह से उसके ग्राहक टूटे हैं।
सेठानी जी मुझे माफ कर दीजिए, पर हम इस काम को बंद नहीं कर सकते।
अरे ग्राहक ही तो टूटे हैं, फिर से बन जाएंगे।
बस बुआ जी, आपकी ही बातों में आ गई थी मैं, जिस कारण मेरे साथ ऐसा हुआ। पर अब नहीं, अब आप मेरे घर गृहस्थी में मत बोलिए और चली जाइए यहाँ से। सेठानी जी, ये काम बंद मत करवाइए, फिर से मैं मेहनत करूंगी।
नहीं सुधा, अब नहीं। मैं तुम्हें अपने काम पर रख सकती हूँ, लेकिन मैं ये काम दोबारा शुरू नहीं कर सकती। और हाँ, आगे के लिए एक हिदायत ले लो, कभी भी किसी के बात में आकर अपना नुकसान मत करना।
इस तरह सेठानी उसको अपने घर के काम के लिए रख तो लेती है, पर वो अचार के काम के लिए मना कर देती है। सुधा की बुआ भी वापस चली जाती है और इस तरफ सुधा अपने लालच के चलते फिर उसी मोड़ पर आ जाती है जहां से वो निकलने की कोशिश कर रही थी।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।